श्री गनेशाय नमाहा नमस्कार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिती ले कर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और उसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्र तेर्फिर की उर्जा भी बहुत ज्यादा रहेंगी और आपकी काम करने की गति भी बढ़ेगी इस समय में उन लोगों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है जो अपना व्यापार छोटी- premiere उनसे करते है यानि उन्हें व्यापार करने के लिए छोटी छोटी यात्राय करनी पड़ती है इस समय में यात्राय होने के योग बन रहे है खास करके छोटी यात्राय आपको लापकारी सिद्ध होगी दोस्तो इस दिन भाग्य का साथ भी आपको जरूर मिलेगा जी हां भाग्य इस समय में आपके साथ रहेगा चंद्रम इस दिन नवम भाव को देख रहे हैं चंद्रमा की नवम भाव पर दुरुष्टी होने से दिन आप के लिए भागेशाली रहने वाला है लेकिन चंद्रमा पराक्रम छेतर में गोचर कर रहे हैं उस वज़े से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी कापी करनी आप धार्मी कृत्ति के नजर आओगे, धर्म कर्म के काम में आपकी रुची बढ़ेगी, आपके घर में भी कोई धार्मी कार्य संपन होने की संभावना है, अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश जाने का सोच रहे हैं, तो ये समय आपके लिए शुब रहेगा, व आपके रिष्टे और अच्छे वनेंगे, एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा, भाई बहन एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए नजर आएगे, एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा, अगर कोई पुराणी अन्बन थी, तो वो समाप्त हो जाएगी, अगर जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट्स लापाएगे जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा स्टूडन्स के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा स्टूडन्स को इस समय में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं करना चाहिए जिस तरह से सारी चीजे चल रही है उसी तरह से चले तो ज्यादा अच्छा रहेगा अगर पर्सनल लाइप की बात करते हैं लव लाइप की बात करते हैं तो ये समय लव लाइप के लिए भी बेहतरीन हैं गूमने फिरने के लिए लाइप को एंजॉय करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करें इ इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है। दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है। लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छे रहेगा।